इंजीनियर्स GateWay के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर मैं ललित राठी आपका स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग जानते हैं, आपको यहां पर इंजीनियरिंग Physics और fundamental of mechanical engineering subject दो प्रोवाइड किए जा रहे हैं एट फ्री ऑफ कॉस्ट। तो आप यहां पर पढ़ रहे हैं इंजीनियरिंग Physics सब्जेक्ट जो मैं आपको पढ़ा रहा हूं। तो अब हम उसकी यूनिट सेकंड कवर अप कर रहे हैं। जो बच्चे सेकंड सेमेस्टर में पढ़ रहे हैं उनके लिए कोड 201 हो गया है। अगर जिन बच्चों ने फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा है उनके लिए 101 है। ठीक है, जो सेकंड यूनिट है वो हमारा Electromagnetic Field Theory है और उसका टॉपिक जो आज हम पढ़ेंगे अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग वो है Displacement Current. तो इससे पहले हमने जब सेकंड यूनिट स्टार्ट की थी तो बच्चों को लगता है कि सेकंड यूनिट हार्ड है, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड जो है आपका ये हार्ड पोर्शन है, लेकिन हमने जो उसके हार्ड टॉपिक्स उसको बनाते हैं, यानी कि छोटी-छोटी टर्म्स जो बच्चे नहीं सीख पाते हैं उन पर हमने पहले फोकस किया और उन पे हमने पहले कमांड बनाई कि हाँ अगर बच्चे ये समझ जाएंगे तो फिर ये वाली यूनिट बहुत ईजी उनको लगेगी। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको उन वीडियोस को देखकर बहुत अच्छी हेल्प मिल रही होगी कि जिससे कि आप अगले वाले टॉपिक्स को अच्छी तरह समझ सकें और उन पे कमांड बना सकें। तो आज स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। उससे पहले मैं थोड़ा सा सिलेबस आपको दिखा देता हूँ। हमने पहला टॉपिक पढ़ लिया है लास्ट की वीडियो में, अगर आपने देखा हो, continuity equation for current density. ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अब एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक Displacement Current पर हम चलते हैं। Displacement Current क्या होती है, इसका डेरिवेशन आज हम यहाँ पर करेंगे। जिस तरीके से भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है उस पर हमें यहाँ पर पकड़ बनानी है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले Displacement Current क्या होती है उसको समझते हैं थोड़ा सा। अगर आप नाम पर ही जाएं अपने टॉपिक के, डिस्प्लेसमेंट है ना, तो कहने का मतलब ये क्या है, डिस्प्लेस, एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर उसका प्लेस चेंज हो रहा है, यही कहलाता है डिस्प्लेसमेंट। और करंट लग गया तो वो करंट क्या कहलाएगी, Displacement Current. अगर करंट एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर डिस्प्लेस हो रही है, ठीक है, जैसा यहां पर लिखा हुआ है, the displacement current is the current that flow between the parallel plates of the capacitor. आपने देखा होगा एक कैपेसिटर होता है, उसकी दो प्लेट्स होती हैं। आप अगर यहाँ पर देखें, एक प्लेट ये है और एक प्लेट ये है, तो इसकी दो प्लेट्स हैं। जब हम इस पे कोई भी सप्लाई अप्लाई करते हैं तो एक कंडक्शन करंट यहाँ पर फ्लो होना स्टार्ट हो जाती है। तो जब वही करंट अगर आप देखें तो ये प्लेट्स एक दूसरे से कुछ डिस्टेंस पर हैं, यानी कि इनके बीच में कुछ प्लेस है। तो जब आपकी करंट एक प्लेट के सरफेस से दूसरे प्लेट पर पहुंचती है तो वो क्या हुई, डिस्प्लेस हुई है, और यही कहलाता है Displacement Current.
I hope displacement current क्या होता है वो आप लोगों को अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम इसका मैथमेटिकली एक्सप्रेशन करते हैं जिस तरीके से एग्जाम में पूछता है। ये तो दो नंबर की डेफिनेशन हो गई कि अगर वो दो नंबर में पूछ लेता है कि डिफाइन या एक्सप्लेन द Displacement Current, तो आपको सिंपल इतना लिखना है और एक अच्छा सा सुंदर सा डायग्राम आप यहाँ पर इस तरीके से बना देंगे, ठीक है। अब जब हम डेरिवेशन करते हैं या मैथमेटिकल एक्सप्रेशन करते हैं तो मैं लिख लेता हूँ मैथमेटिकल एक्सप्रेशन, ठीक है। तो मैथमेटिकल एक्सप्रेशन करने के लिए सबसे पहले हम एक डायग्राम बना लेते हैं, सर्किट डायग्राम, जिसमें हम एक कैपेसिटर को कनेक्ट करेंगे, एक रजिस्टर को कनेक्ट करेंगे। तो ये हमने एक रजिस्टर लगा दिया है जिसको हमने आर से इंडिकेट किया है। फिर इसके पैरेलल में एक हमने कैपेसिटर लगाया हुआ है जिसको हम सी से इंडिकेट करेंगे, ठीक है। ये सी हो गया। तो यहाँ पर इन दोनों प्लेट्स के बीच में कैपेसिटर के डिस्टेंस है स्मॉल डी। यहाँ पर करंट जो फ्लो हो रहा है हमने उसको I D मान लिया है, यानी कि Displacement Current. यहाँ पर जो करंट है वो induction current, uh, sorry conducting current यहाँ पर आएगी आई सी, सॉरी ये हम आई सी यहाँ पर पुट करेंगे, ठीक है। और हम यहाँ पर कोई भी वी वोल्टेज अप्लाई करते हैं तब ये सारी सिचुएशंस होती हैं, ठीक है। तो चलिए थोड़ा थ्योरेटिकल लिख लेते हैं जो हमने यहाँ पर डायग्राम में बनाया है। तो लिखेंगे Maxwell introduce, Maxwell introduce the concept, concept of displacement current, displacement current to indicate, to indicate the production of, to indicate the production of magnetic field, magnetic field in empty free space, in empty free space। यानी कि Displacement Current का जो कॉन्सेप्ट है वो किसने दिया था, मैक्सवेल ने इंट्रोड्यूस किया था, और जिसमें जो इंडिकेट करता है production of magnetic field, field in empty free space. जो दोनों प्लेट्स के बीच में फ्री स्पेस है वहां पर मैग्नेटिक फील्ड का प्रोडक्शन होता है, ठीक है। So that, so that the current, the current flow through the resistor, through the, uh, resistor is given by, is given by, तो जो करंट फ्लो होगी रजिस्टर में वो क्या होती है, हमें पहले से हम बहुत अच्छे से फॉर्मूला पढ़ते हुए आए हैं कि वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस, यानी कि current equals to V upon R. चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। तो लिखेंगे since, since this current is flow, this current is flow through the capacitor, through the capacitor. आपने डायग्राम में देखा कि एक रजिस्टर लगा हुआ है, तो जब रजिस्टर से करंट फ्लो हो रहा है तो that means I, I equals to V upon R है, और यही करंट जब कैपेसिटर से फ्लो होगा तब क्या होगा वो हम यहाँ पर लिखते हैं, फ्लो थ्रू द कैपेसिटर, है ना, only when applied voltage, applied voltage is charging or rate of charge, rate of charge with respect to, with respect to time, यानी कि कैपेसिटर के थ्रू करंट जो फ्लो होगा वो तब होगा जब अप्लाइड वोल्टेज के मदद से या हेल्प से कैपेसिटर चार्ज हो रहा है with respect to time. That means I naught equals to, uh, dq upon dt। ठीक है, I hope you can understand that जो करंट आपकी कैपेसिटर के थ्रू पास होगी या फ्लो होगी। सिंस Q equals to क्या होता है, C into V, कैपेसिटर की फॉर्म में अगर Q देखें हम तो कैपेसिटेंस उस कैपेसिटर का इंटू जितना पोटेंशियल या जितना वोल्टेज हमने अप्लाई किया है, तो अगर यही वैल्यू हम यहाँ पर पुट करें then we get I naught equals to D upon D T और ब्रैकेट में आ जाएगा सी वी। चूंकि सी कांस्टेंट है that means D V upon D T हमें मिल जाएगा यहाँ से। इज दैट क्लियर? ठीक है, तो लिखेंगे नीचे this current, this current is known as, is known as displacement current, ठीक है, ये करंट क्या कहलाएगी? Displacement Current, क्योंकि ये करंट किसमें फ्लो हो रही है? कैपेसिटर्स में। ठीक है, तो that is you can also write that I D equals to, यही आपका I naught equals to C into D V upon D T. ठीक है, यानी कि जो करंट फ्लो होगा वो चेंज इन जो अप्लाइड वोल्टेज है विद रेस्पेक्ट टू टाइम उस पर डिपेंड करेगा। यही ऊपर लिखा हुआ है, जो अप्लाइड वोल्टेज है जिसकी हेल्प से आपका कैपेसिटर चार्ज होगा उसका रेट ऑफ चेंज क्या है with respect to time. That's called the displacement current which flow between the two plates of the capacitor. Is that clear? I hope यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से Displacement Current समझ में आया होगा। कैसे फाइंड आउट करते हैं Displacement Current ये भी आपको क्लियर हो गया होगा। ठीक है, अगर हम कंडक्शन करंट की फॉर्म में उसकी करंट density भी लिखना चाहें तो मैंने करंट density बहुत अच्छे से आपको बताई हुई है। ठीक है, तो करंट density क्या हो जाएगी? करंट density जिसको हम जे से डिनोट करते हैं, फॉर द कंडक्शन करंट है तो J C equals to I C upon A. ठीक है, तो करंट density आप इस फॉर्म में लिख सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं। और अब अगर हम लिखें we know that, we know that equals to V upon D। ठीक है, <clears throat> तो यहाँ पर V क्या हो जाएगा, जो अप्लाइड वोल्टेज है वो E डॉट D, यानी कि कितना चार्ज है और कितना स्पेस है between the two plates of the capacitor. And एक फॉर्मूला और होता है कैपेसिटेंस के लिए, C equals to epsilon naught, sorry epsilon into A upon D, ये कैपेसिटेंस की वैल्यू हो जाती है। ठीक है, तो अगर हम ये सारी वैल्यूज पुट कर दें अपनी आईडी की वैल्यू में, तो सो दैट, पहले मैं आईडी लिख लेता हूँ साइड में जो हमने अभी पीछे फाइंड आउट किया है। आईडी इक्वल्स टू क्या था आपके पास, C dot D V upon D T, जो Displacement Current हम कहते हैं, है ना, हम ये अभी, अभी हमने पीछे फाइंड आउट की है लास्ट स्लाइड में। Then I D equals to, अगर ये वैल्यूज़ आप पुट कर दें जो हमने यहाँ पर ई से वी निकाला है और यहाँ सी की वैल्यू हमें पता है, तो then we get epsilon into A upon D, ये आपका बाहर रहेगा, and D upon D T और वी की जगह पर आप पुट कर देंगे E dot D. Is that clear? Then जब आप कैलकुलेट करते हैं तो then you get epsilon A upon D, क्योंकि डी यहाँ पर कांस्टेंट है तो वो बाहर आ जाएगा। Then you get Differentiation of E with respect to T. आप देखेंगे तो D से D कैंसिल आउट हो गया, epsilon A into D E vector form upon D T. Is that clear? Finally you get I D equals to A dot D. अगर मैं एप्सिलॉन को E के साथ लेके जाता हूं then you get epsilon E vector upon D T. आपको पता है, we know that since D vector equals to epsilon E vector, ठीक है, ये होता है कि D जो है वो इक्वल टू हो जाएगा एप्सिलॉन E के। तो आप इसको रिप्लेस कर सकते हैं and you can also write I D equals to A dot D capital D vector form upon D T. तो एक फॉर्म आपकी Displacement Current की ये भी आ जाती है, ठीक है। आई होप यहाँ तक आपको बहुत अच्छे से क्लियर आ रहा होगा समझ में सारी चीज़ें। कहीं पे कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। जब तक आप कमेंट बॉक्स में नहीं लिखेंगे तो हमें या किसी भी टीचर को पता नहीं चल पाएगा कि आपका डाउट क्या है, और अगर पता नहीं चल पाएगा तो उसका सॉल्यूशन नहीं मिल पाएगा, ठीक है। तो ये Displacement Current हो गई। अगर हम डी की फॉर्म में निकालना चाहते हैं या फिर एरिया की फॉर्म में निकालना चाहते हैं तो भी हम आपको पता चल गया। और अगर आप कैपेसिटेंस की वैल्यू में फाइंड आउट करना चाहते हैं in the form of capacitor value और अप्लाइड वोल्टेज, तो आप ये हो जाएगी यहाँ पर आईडी जो हमने स्टार्टिंग में निकाली थी, ठीक है। दूसरी फॉर्म आपकी ये हो जाती है आईडी की, ठीक। अब ऐसी Displacement Current density भी लिख लेते हैं, जैसे हमने पीछे कंडक्टिंग करंट density लिखी थी ऐसे ही हम Displacement Current density लिख लेते हैं। तो हम लिखेंगे Displacement Current density is J for D हो गया डिस्प्लेसमेंट इक्वल्स टू क्या होता है Displacement Current upon cross sectional area. Then you can also write J D equals to, क्योंकि आपकी आईडी की वैल्यू क्या है वो लिख लेते हैं। यहाँ पर आप अगर देखें तो हमने अभी क्या फाइंड आउट की है, A differentiation of capital D vector form with respect to T. तो आप यहाँ से देखेंगे ए से ए कैंसिल आउट हो गया, you get J D equals to differentiation of D vector upon D T. तो ये आपका Displacement Current density आ जाता है, ठीक है। आई होप यहाँ तक आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। तो यहाँ से कुछ नोट निकलता है वो हम यहाँ पर लिखते हैं। तो एक हेडिंग लिखेंगे यहाँ पर नोट, ठीक है, ये आप अपने हिसाब से देखें कि 5000 का नोट है या 2000 का नोट है या 10000 का है, क्योंकि नोट का मतलब है कुछ ना कुछ इंडिकेट किया जा रहा है, कुछ ना कुछ आपके लिए इम्पोर्टेंट है। जैसे आपके ज़िंदगी में पैसों की वैल्यू है, वैसे यहाँ पर इस टॉपिक में इस नोट की कुछ ना कुछ वैल्यू ज़रूर होगी, तो ज़रूर ध्यान देंगे इस पर। तो लिखेंगे the displacement current, the displacement current in the gap, in the gap is identical with the identical with the conduction current, conduction current in the conducting wire, in the conducting या सॉरी कनेक्टिंग वायर, जो कनेक्टिंग वायर्स होते हैं उसमें। कहने का मतलब क्या है कि जो Displacement Current है in the gap is identical with the conduction current जो फ्लो होती है कंडक्टिंग वायर में। मतलब कि Displacement Current इसी तरीके से है जिस तरीके से कंडक्शन करंट फ्लो होता है कनेक्टिंग वायर्स में। बस यहाँ पर क्या है, जो गैप है दो प्लेट्स के बीच में, उसमें जो फ्लो हो रहा है करंट का, that's called the Displacement Current. ठीक है, चलिए आगे लिखते हैं conclusion. In fact, in fact the displacement, the displacement current, the displacement current does not, does not mean an actual, an actual current, an actual current that flows through, flows through the capacitor, the capacitor, full stop. It is simply, it is simply an apparent, apparent current, apparent current which represent, which represent the Rate at which, at which charges, at which charges flow from one electrode to another, one electrode to another in the external circuit, in the external circuit, full stop. कहने का मतलब क्या है, जनरली अगर हम देखें तो Displacement Current क्या है, does not mean any actual current. Generally इसका कोई मीनिंग नहीं है Displacement Current का एक्चुअली अगर हम देखें, बट ये क्या है, that flow through the capacitor, जो कैपेसिटर के थ्रू फ्लो हो रही है, that means it is simply an apparent current. ये एक तरीके से हम बोल सकते हैं एपेरेंट करंट है, which represents the rate at which the charges flow from one electrode to another. मतलब ये एक तरीके से एपेरेंट करंट है जो रिप्रेजेंट करती है किसको, रेट जिसपे कि, अ, रेट को, उस रेट को जिसमें चार्जेस ऑफ फ्लो, यानी कि फ्लो चार्जेस का जो फ्लो है एक इलेक्ट्रोड से दूसरे इलेक्ट्रोड पर in the electric, uh, external circuit, ठीक है, उसको ये क्या करती है, बताती है या रिप्रेजेंट करती है। बस एक्चुअल में इसका कोई मीनिंग ऐसा नहीं है, एक्चुअल कोई करंट Displacement Current हम नहीं कह सकते डायरेक्टली, बट जो कैपेसिटर में एक प्लेट से दूसरी प्लेट पर चार्जेस के फ्लो होने से या चार्जेस के ट्रांसफर होने से या चार्जेस के डिस्प्लेस होने से करंट फ्लो होता है, that's called the Displacement Current. I hope lecture आपको बहुत अच्छा लगा होगा। तो आप अपने कमेंट्स ज़रूर हमें शेयर करें, हमारे साथ साझा करें, क्योंकि ये एक माध्यम है आपके और हमारे बीच कम्युनिकेट करने का, क्योंकि आप हमसे बहुत दूर बैठकर कहाँ पर पढ़ रहे हैं ये हमें नहीं पता, वहाँ तक हम कम्युनिकेट नहीं कर सकते। बस एक जरिया है जिसके माध्यम से हमें पता चल जाएगा कि हम कैसी मेहनत कर रहे हैं और कैसा मैटर आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, क्योंकि आप लोग हैं तो इंजीनियर्स GateWay है, अगर आप नहीं हैं तो इंजीनियर्स GateWay का कोई भी महत्व नहीं है। ठीक है, इंजीनियर्स GateWay ने आपको प्रॉमिस किया है कि यहाँ पर आपको at zero cost quality education मिलेगी। ज़ीरो कॉस्ट का मतलब ये नहीं है कि बच्चे पैसा नहीं दे रहे हैं तो यहाँ पर क्वालिटी एजुकेशन में कोई भी हम कॉम्प्रोमाइज़ करेंगे। डे बाय डे इम्प्रूवमेंट होगा, जैसे जैसे आप कमेंट करके बताएँगे वैसे वैसे हम कोशिश करेंगे अपने अंदर इम्प्रूवमेंट करने की। ठीक है, कुछ बच्चों ने कहा कि सर जल्दी जल्दी लेक्चर्स को प्रोवाइड करा दीजिए। बेटा हमारे पास अभी बहुत टाइम है, अगर जल्दी जल्दी कराएंगे तो फिर वो केवल पड़े रहेंगे लेक्चर, आप नहीं देख पाएंगे। जब आपको नीड होगी तब आप उस लेक्चर को देखेंगे। अगर आप टाइम टू टाइम एक एक लेक्चर देखेंगे तो उससे आपकी जो तैयारी है वो और स्ट्रांग होगी। आप एक एक ईंट को उठा कर लेके जाएंगे तो आप आसानी से थाउजेंड्स और लाख ईंटें एक जगह से दूसरी जगह पर प्लेस कर सकते हैं। अगर एक ही दिन में आप कोशिश करेंगे कि हम एक लाख ईंटें एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर पहुंचा जाएं तो आप उसमें थक जाएंगे और आपका मन क्या होगा, फिर सोचेगा कि ये बहुत हार्ड है एक जगह से दूसरी जगह पर इतनी सारी ईंटें ले जाना। लेकिन अगर एक एक करके आप ईंटें ले जाना स्टार्ट करेंगे तो मैं गारंटी ले रहा हूँ आपको पता भी नहीं चलेगा और आपका बेस इतना स्ट्रांग बन जाएगा कि आप Physics में कहीं पे भी मार नहीं खाएंगे। ठीक है, तो अगर सेशन अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें जिन बच्चों को इस लेक्चर की या टॉपिक की नीड है, जबकि ये जो आपको हम मैटर प्रोवाइड करा रहे हैं एट फ्री ऑफ कॉस्ट सब तक पहुंच सके। ठीक है, और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको डे टू डे इंफॉर्मेशन मिल जाए कि कौन सा वीडियो अब अपलोड होने वाला है। ठीक है, तो आई होप आप ऐसे ही इंजीनियर्स GateWay पर अपना विश्वास बनाए रहेंगे और हमें एनर्जी प्रोवाइड कराते रहेंगे आपस में हमें हमारे साथ कम्युनिकेट करके। ठीक है, तो तब तक जुड़े रहिए इंजीनियर्स GateWay से। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।